हेलो टू एवरीवन तो भाई लोग, मैं होप करता हूँ आप बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और Vlog with Jaat की न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो भाई आज हम बात करने वाले हैं baleno delta के इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के बारे में। भाई बहुत से फीचर्स हैं इसके अंदर, इसके सारे सिक्योरिटी फीचर्स हमें इस छोटी सी display के अंदर मिल जाएँगे। आज हम उन सब के बारे में बात करेंगे, बस आपको वीडियो पूरी देखनी है, काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है आपके लिए। और छोटा सा काम कर देना, हिट द subscribe button और इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि अगर जिन लोगों को इसके बारे में ना पता हो तो उसको इसके बारे में पता चल सके। तो करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट, लेट्स गो. हाँ तो भाई लोग, अब सबसे पहले मैं गाड़ी को ऑन करता हूँ। आप एक बार इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर को देख लीजिए भाई, ऐसा कुछ है इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, जैसा कि आप मेरी डिटेल्ड वीडियो में देख चुके होंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके सारे फीचर्स के बारे में। दो नॉब दिए गए हैं हमें, एक मिल जाता है हमें लेफ्ट साइड में नॉब, एक मिल जाता है हमें राइट साइड में नॉब। बेसिकली हमें जितना काम है उस राइट साइड के नॉब का है, तो आपको शायद क्लियरली दिख रहा होगा। तो सबसे पहले आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको सबसे पहले मेन किलोमीटर पे से ले आना है और जो राइट साइड का नॉब है इसे कर देना प्रेस। बस इतना सा काम करना है तो आपका खुल जाएगा, यहाँ से आपकी सारी चीजें आ जाएँगी। हमें क्या क्या चीजें मिल जाती है, इसमें मिल जाता है हमें क्लॉक की सेटिंग मिल जाती है, मिल जाती है हमें डोर की सेटिंग, हमें मिल जाती है लाइट की सेटिंग और हमें मिल जाती है सिक्योरिटी की सेटिंग। और एक जो आता है हमारा जो फिफ्थ है वो है डिफॉल्ट। डिफॉल्ट का मतलब ये है कि जो भी आपकी सेटिंग कंपनी से होकर आई होगी, बस आप इसे इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो ये डिफॉल्ट सेटिंग ऑन हो गई और ये हो गया सक्सेस। तो जितनी भी आपकी डिफॉल्ट सेटिंग होगी सबकी सब डिफॉल्ट हो जाएगी। बेसिकली मेरे में डिफॉल्ट ही मैंने कोई भी चेंजेस नहीं किए, बट मैं आपको ये बताऊँगा कैसे कैसे करना है सब, ठीक है। तो अब लास्ट में कर देंगे एंड। एंड का मतलब ये है कि आप नॉर्मल इसी स्क्रीन पे आ गए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके क्लॉक के बारे में कि क्लॉक में क्या क्या होता है। नॉर्मली हम बस इसे प्रेस करेंगे, हमारी क्लॉक की सेटिंग आ जाएगी। तो क्लॉक के लिए आपको एक बार इसे प्रेस करना है, बटन की तरह ही काम करेगा, प्रेस कर दीजिए। इसमें दो मिलते हैं, एक मिलता है हमें ट्वेल्व आवर, एक मिलता है हमें ट्वेंटी फोर आवर और फिर हमें मिलता है बैक पे जाने के लिए। तो basically twelve hour twenty four hour का मतलब आपको पता ही है, ट्वेल्व आवर वही एक से बारह घंटे और एक से चौबीस घंटे का फर्क है। तो यहाँ सबसे पहले ट्वेल्व आवर सेटिंग है, तो मेरे को कुछ नहीं करना, मैंने दबा दिया एंड प्रेस कर दिया, सक्सेस हो गया, मतलब मेरी ट्वेल्व आवर की सेटिंग इसके अंदर हो चुकी है। क्लॉक के हमारा बस इतने ही फीचर इसके अंदर दिए गए हैं कि twelve hour twenty four hour आप सेट कर सकते हो। दूसरी जगह चलते हैं, हम चलते हैं डोर की साइड। अब डोर में भाई बहुत सारी चीजें दी गई हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊं, डोर को आपको एक बार दबाना है एंटर, एंटर ही बोलेंगे हमसे। तो उसमें सबसे पहले मिल जाता है हमें डी वन, मिल जाता है डी टू, मिल जाता है डी थ्री, मिल जाता है डी फाइव और हमें मिल जाता है बैक का ऑप्शन। तो इन सब में बहुत सारी चीजें हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं भाई डी वन पे। डी वन पे अगर मैं प्रेस करता हूं तो एक बार दबाएँगे तो डी वन में मिलता है एस एल वन और मिलता है हमें एस एल टू और मिलता है बैक। तो मैं बताऊं एस एल वन में होता क्या है। तो भाई एस एल वन में हमें मिलता है, जैसे कि मान लीजिए आपने गाड़ी करी है अनलॉक, आ, मतलब कि की से, जब अनलॉक करोगे तो सारे डोर अनलॉक हो जाएँगे। तो भाई ये थोड़ा मेरे को सिक्योरिटी फीचर नहीं लगा कि जरूरत नहीं है इस चीज की।
बेसिकली देखा जाए तो आप जब एस एल टू सेलेक्ट कर दोगे तो आपको इसमें यह काम करना होगा कि एक बार जब आप अनलॉक करोगे तो केवल आपका ड्राइवर साइड ही अनलॉक होगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, एक सिक्योरिटी फीचर को आप इसे देख सकते हो अगर आप मार्केट वगैरह में खड़े हुए हो और आपको केवल काम ही नहीं है, केवल ड्राइवर साइड ही जाना है तो केवल आप इसे अनलॉक कर सकते हो ऐसे करके। तो ये हमारा D one S L two का फीचर है। अब करते हैं इसे बैक, चलते हैं इसके दूसरे डी टू में। इसमें भी हमें दो चीज़ें मिल जाती हैं, मिल जाता है सबसे पहले हम इसे प्रेस करते हैं, मिल जाता है एस एल वन, दूसरा मिल जाता है हमें S L two. S L two मैं समझाता हूँ इसमें है क्या। सबसे पहले एस एल वन की बात करें तो जब भी जैसे आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है, कुछ किलोमीटर, कुछ दस या बीस की स्पीड पर लेती है तो कोई भी डोर लॉक नहीं होता है। और अगर जैसे ही आप एस एल टू सेलेक्ट कर लोगे तो जैसे ही आपकी गाड़ी फिफ्टीन किलोमीटर के आसपास पहुंचेगी तो आपके सारे डोर लॉक हो जाएँगे। तो एक बेसिकली एक अच्छा सेफ्टी फीचर है। मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है आपकी गाड़ी में और अगर वो रास्ते में गेट वेट खोल देता है तो ये सही चीज है कि फिफ्टीन किलोमीटर पे डोर्स अपने आप लॉक हो जाते हैं। तो भाई इसलिए मैंने एस एल टू सेलेक्ट करके रखा हुआ है। अब करते हैं इसे बैक चलते तो भाई लोग इसकी सेटिंग देखें तो इसे आपको प्रेस करना है तो इसमें भी आपको दो मिल जाते हैं S L one, S L three और मिल जाता है हमें बैक। तो एस एल वन की आपको मैं सेटिंग बताता हूँ। सबसे पहले जैसे मान लीजिए आपने कभी की निकाली, मतलब लॉक करके की निकाली, तो आपका डोर अनलॉक नहीं होंगे। आपको ये देखा जाए तो ये वाली जो बटन है ना, ये वाली जो बटन है, आपको इसी से अनलॉक करने पड़ेंगे सारे डोर्स। तो इसलिए जो एस एल थ्री की सेटिंग होती है वो काफी ज्यादा यूजफुल है। आपको एस एल थ्री की सेटिंग में क्या करना है, बस आपको ऐसे ट्विस्ट करना है, एस एल थ्री की सेटिंग हो जाएगी। इसमें जब भी आप इसमें से की निकालोगे, होल में से मतलब इस लॉक में से अनलॉक मतलब की को बाहर निकालोगे, तो आपके जो सारे डोर्स हैं वो हो जाएँगे अनलॉक, अपने आप ही अनलॉक हो जाते हैं डोर्स। तो आपको इस बटन की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये ये फीचर भी सही है, मतलब थोड़ा कन्वीनियंस हो जाता है, थोड़ा इजी हो जाता है, और कुछ नहीं है इस चीज के लिए। अब चलते हैं, इसको करते हैं बैक, चलते हैं इसकी डी फाइव की सेटिंग पे। हाँ तो भाई लोग डी फाइव की सेटिंग की अगर बात करें तो आपको कुछ नहीं, नॉर्मली डी फाइव पे ऐसे क्लिक किया तो इसमें भी होता है S L one, S L two और बैक। तो सबसे पहले मैं आपको एस एल वन की चीज समझाता हूँ। एस एल वन में होता यह है कि जब कभी भी आप गाड़ी को लॉक या अनलॉक करेंगे तो एक सायरन की आवाज सुनाई देती होगी पुई पुई करके, जैसे मैंने आपको अपनी की के फीचर में बताया था। जब एस एल वन सेलेक्ट होगा तो आपको वो सायरन की आवाज सुनाई देगी, और जब एस एल टू सेलेक्ट होगा तो आपको आवाज नहीं सुनाई देगी जब आप सेलेक्ट कर दोगे। तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप चाहते हो तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो भाई ये सारे फीचर्स हो गए हमारे डोर के। अब मैं कर देता हूं उससे बैक, चलते हैं इसके नेक्स्ट फीचर की साइड, इसे करते हैं बैक। अब चलते हैं भाई इसके लाइट्स के फीचर। हाँ तो भाई लोग अब इसकी लाइट्स की सेटिंग की बात करें तो केवल आपको अगेन वही लाइट को प्रेस करना है। इसमें केवल हमें एल टू मिलता है। एल टू में भी हमें दो चीजें मिलती हैं, वो एक मिलती है एस एल वन और दूसरी हमें मिलती है S L two. S L one में ये होता है जब भी आप इंडिकेटर है, इंडिकेटर को जैसे एक बार ऐसे प्रेस करते हो लेन चेंज करने के लिए, तो एक दो तीन, ये तीन बार प्रेस होता है एस एल वन में। और जब भी आप इसे एस एल टू में सेलेक्ट कर देते हो, सक्सेस हो गया, तो आपको क्या करना है, बस आप इसे अगर कभी भी दबाओगे तो केवल एक बार होगा। तो ये होता है एस एल टू का फीचर। तो मैं वही अगेन, हमें तो एस एल वन ही चाहिए तो इसे दबा देते हैं और ये हमारा सक्सेस हो गया, हमारा एस एल वन सेलेक्ट हो चुका है।
अब इसके चलते हैं लास्ट जो है इसके सिक्योरिटी फीचर्स थोड़ा सा ये है भाई इसके सिक्योरिटी फीचर्स तो अब बात कर लेते हैं इसके सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में। तो भाई इसमें मिल जाता है S two S three S four और बैक तीन हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके S2 के बारे में। तो फिर से पहले क्या करना है, आपको अगेन वही प्रेस करना है। इसमें मिल जाता है एस एल वन और दूसरा में मिल जाता है एस एल टू हाँ तो भाई लोग S two S L one में इसके शॉक सेंसर्स एक्टिवेट हो जाते हैं और S two S L two में इसके शॉक सेंसर डीएक्टिवेट हो जाते हैं। बेसिकली मैंने अपने शॉक सेंसर्स बंद कर रखे हैं, कोई ज़रूरत नहीं है मुझे खासा कोई टच वच करता है। तो अगर आप मार्केट प्लेस में हो और अगर आप चाहते हो थोड़ी सिक्योरिटी बनी रहे तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। वैसे मुझे कोई खासा ज़रूरत लगी नहीं है इसकी, क्योंकि मेरी काफ़ी सेफ़ जगह गाड़ी खड़ी रहती है। आप इसे यूज़ कर सकते हैं अगर चाहे तो। इसे करते हैं हम अगेन से बैक चलते हैं एस थ्री में। एस थ्री में जो दिया गया, वो दिया गया भाई इसके शॉक सेंसर्स की सेंसिटिविटी एल ज़ीरो ज़ीरो तक है और ये जाता है मैक्सिमम फिफ्टीन तक। तो जैसा मैं आपको दिखाता हूँ, बस आपको ऐसे ऐसे घुमाना है और ये मैक्सिमम जाएगा फिफ्टीन तक। तो ये फोर्टीन इसका बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट होके आता है और इससे अगेन चाहे तो और लास्ट जो उसका होता है एल ज़ीरो ज़ीरो होता है। तो हाँ जी भाई लोग एस फोर में क्या होता है, ये होता है फुल ब्लास्ट वार्निंग इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें भी आपको प्रेस करना है और ये भी लेवल सेट है मतलब आवाज़ जो सेट है बेसिकली ये जो सेट होती है, ये होती है इसकी नाइन पर डिफ़ॉल्ट आती है और ये भी फिफ्टीन तक जाती है तो अगर आपको आवाज़ जितनी तेज करनी हो अपने सायरन की आप उतनी तेज कर सकते हो। तो ये इसके यहाँ पर ऐसे करते हैं हम बैक और ये हमारे सारे सिक्योरिटी की जो फीचर्स हैं वो खत्म हो चुके हैं इसके। तो और इसमें जो लास्ट है, जैसे मैंने आपको बताया डिफ़ॉल्ट अगर आपने जितनी भी सेटिंग करी, आप अगर डिफ़ॉल्ट पे दबा दोगे तो आपकी सारी सेटिंग चेंज होके नॉर्मल जो कंपनी फिटेड सेटिंग आती है कंपनी जो सेटिंग आती है, वो सेटिंग हो जाएगी। तो भाई, इसे कर देते हैं हम एंड और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, बने रहिए मेरे साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.